Hello and welcome back. Viewers, आपका सवाल है कि HIV paida kaise hota hai, ये जनरेट कैसे होता है। तो 1986 में HIV का सबसे पहला केस भारत में पाया गया था। उससे ये तो पता चलता है कि 1986 से पहले ये वायरस पैदा हो चुका था और उसके बाद ये किसी की बॉडी में पाया गया और उसके बाद धीरे-धीरे ये एक से दूसरे, दूसरे, तीसरे, तीसरे, चौथे, इस तरीके से लोगों में ये फैलता गया। और इसमें जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन सबसे ज़्यादा रहा वो रहा फिजिकल रिलेशन, उसके द्वारा, जिसमें कि प्रोटेक्शन का सही से यूज़ नहीं किया गया और कुछ अवेयरनेस भी लोगों में नहीं थी, जिसकी वजह से ये एक से दूसरे में फैलता चला गया और आज भी लोगों में एक से दूसरे में ये जा रहा है। अब आपका सवाल ये इसलिए रहता है कि ये जनरेट कैसे होता है या पैदा कैसे होता है। आप लोग ये सोचते हो कि जहाँ पर एक व्यक्ति से कई लोग मिल लेते हैं और अगर किसी को भी HIV नहीं है तो उनके मिलने से ही अपने आप पैदा हो जाता है वहाँ पर। तो ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ पर ये अपने आप प्रकट नहीं होगा। जब तक उनमें से किसी एक को HIV नहीं है तब तक ये लोगों में नहीं फैलता। सेम सिचुएशन हम दो लोगों से शुरू करते हैं। आ, ये मान लीजिए, ये कोई भी आप इनको मान सकते हैं, मेल फीमेल में से सेम भी मान सकते हैं, अलग-अलग भी मान सकते हैं, रिजल्ट एक ही होना है। अब मान लीजिए दो पर्सन हैं। अब ये दो पर्सन कहीं किसी से नहीं मिल, मिले हैं बचपन से, जब ये जवान हुए हैं तब तक ये कहीं किसी से नहीं मिले, उनके कोई कांटेक्ट कहीं पर नहीं है। तो अगर ये आपस में कितना भी मिले तो उनको HIV नहीं होगा। जैसे हस्बैंड वाइफ नॉर्मल सा एग्जाम्पल ले लीजिए। लेकिन अगर ये पार्टनर मान लीजिए ऐसे हैं जिनका इसका भी कहीं किसी से कांटेक्ट रहता है, इसका भी कहीं किसी से कांटेक्ट रहता है, और जहां इसका कांटेक्ट रहता है और जहां इसका रहता है वहां भी उसको HIV नहीं है और इधर भी उसको HIV नहीं, तो भी इन दोनों को नहीं होगा। अब इसका पार्टनर, आप कोई तीसरी सिचुएशन लेते हैं कि जिसमें ये कहीं अगर किसी से मिलता है तो उसको HIV है और ये इसका कहीं से किसी से कोई कांटेक्ट नहीं है, तो अगर ये इससे मिलेगा तो जाहिर सी बात है ये वहां से वायरस लेके आएगा और इसमें ट्रांसफर कर देगा, तो इसको, इसको तो हो गई और इसको भी हो जाएगा। इसी तरीके से मान लो अब अलग सिचुएशन लेते हैं कि ये कहीं किसी से नहीं मिलता है, इसका कहीं किसी से कांटेक्ट है, तो ये ऐसे से मिल लेता है इस बार जहां पर उसको वायरस था उसकी बॉडी में, और वहां से फिर इसको हो गया और इससे फिर इसको हो जाएगा। तो इस तरीके से ये एक से दूसरे में ट्रांसफर हो जाता है। लेकिन अगर कहीं किसी को नहीं है तो फिर ये अपने आप पैदा नहीं होता। अब एक सिचुएशन ये हो सकती है कि मान लीजिए तीन लोग हैं, जो आप ग्रुप में भी लोगों ने बहुत सारे मुझे क्वेश्चन लिखे हैं कि एक पर्सन से अगर दो लोग मिलते हैं तो मान लीजिए तीनों कोई भी हों, आप अपने आप मेल फीमेल आप सिलेक्ट कर लीजिए, रिजल्ट सेम रहने हैं। कोई एक पर्सन है उससे दो लोग मिलते हैं, तो अगर इसको नहीं है और इन दोनों को भी नहीं है तो इन तीनों को नहीं होगा। अगर इन तीनों में से किसी एक को भी है तो इन तीनों को हो, होने की पूरी पूरी संभावना रहेगी।
अगर ये तीनों में से किसी को नहीं है और ये तीनों कहीं किसी बाहर से नहीं मिलते हैं किसी और से, तो भी इनमें से किसी को नहीं होगा। लेकिन अगर ये दोनों आपस में तो मिलते हैं, ये कहीं किसी से नहीं मिलते, लेकिन ये किसी और से मिलता है और उसके बाद इनसे भी आके मिलता है, तो फिर इन दोनों को भी पूरे पूरे चांसेस रहेंगे एचआईवी ट्रांसमिशन ट्रांसमिशन के। इसी तरीके से कहने का कुल मिलाकर यही है कि कहीं पर भी कोई भी ग्रुप हो, कितने भी लोगों का, अगर जितने लोग हैं उनमें से किसी को नहीं है तो ये अपने आप पैदा नहीं हो जाएगा, लेकिन अगर किसी को भी है तो ये हो जाएगा। अब इसमें मेन इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि किसी को देख के तो आप बता नहीं सकते कि उसको है, या हो सकता है ग्रुप में ऐसे लोग हों जो आपसे सच भी ना बोलें, हो सकता है किसी से मिल के आए और वो कहे नहीं मिल रहा हूँ मैं किसी से भी, सिर्फ आपसे मिलता हूँ, तो ये सिचुएशन भी हो सकती है। तो इसमें किसी को देख के आप नहीं बता सकते, किसी के फेस से नहीं बता सकते, रंग से नहीं बता सकते, उसकी किसी बीमारी से आप उसको नहीं बता सकते कि उसको HIV है। ये तो सिर्फ ब्लड टेस्ट से ही पता चलता है, जो कि आप कहीं पर भी करा सकते हैं। एंटीबॉडी टेस्ट जो हमारे आई सी टी सीज में भी होते हैं, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में और प्राइवेट लैब में भी होते हैं, जो एंटीबॉडी टेस्ट आप कहीं भी करा सकते हैं। इसके बारे में ऑल ऑलरेडी टोटल इन्फॉर्मेशन मैंने अपने दूसरे सारे वीडियोस में दे रखी है जो HIV के हैं, उसका जो मैंने एक पूरी सीरीज बना रखी है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो आपके क्वेश्चन है उसके सारे जवाब वहां से मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर यह है कि कहने का मतलब कि लोग चाहे दो हों चाहे तीन हो या जो भी हो, उनमें से अगर किसी को नहीं है और उनका कहीं किसी से और से कॉन्टैक्ट नहीं है तो फिर उनको HIV नहीं होगा, क्योंकि ये मिलने से आपस में अपने आप पैदा नहीं हो जाता। और यही नियम और लोगों पर भी लागू होता है जहां पर दो लोगों से ज़्यादा लोग हैं। तो ये ध्यान देने की बात यह है कि जब भी रिलेशन बनाए, इसीलिए कहा जाता है कि वहां पर प्रोटेक्शन का यूज़ करना चाहिए, अनजान लोगों से बचना चाहिए, ऐसे लोग जिनको आप नहीं जानते उन लोगों से संबंध मत बनाइए। जहां पर अगर आपके जेनिटल ऑर्गन्स पे दाने खुजली हैं या आपके पार्टनर के हैं तो ऐसे लोगों से भी वहां पर उस संबंध को मत बनाइए, क्योंकि उसमें ट्रांसमिशन के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इन अगर सावधानियों को बरता जाए, इनको ध्यान रखा जाए, तो फिर आप HIV के ट्रांसमिशन से बच सकते हैं। लेकिन जहां पर क्वेश्चन आपका ये कि अपने आप ये पैदा हो जाता है, तो अपने आप पैदा नहीं है, तो 1986 से पहले ही पैदा हो चुका था और उसके बाद ये एक से दूसरे में ट्रांसफर हो रहा है। तो ट्रांसफर को आप कैसे रोकेंगे कि आपका वफादार साथी होना चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट में हो, मल्टीपल पार्टनर्स ना हो। मल्टीपल पार्टनर में कोई भी झूठ बोल सकता है, कोई भी कहीं किसी और से मिलकर आकर आपसे मिलेगा और फिर आपको वायरस ट्रांसफर कर देगा। तो ऐसी जगह पर हमें हमेशा प्रोटेक्शन का यूज करना है, विदाउट प्रोटेक्शन कोई कॉन्टैक्ट नहीं बनाना है, वही हमें बचा सकता है। और अगर हमारे शरीर में दाने खुजली है या फिर फोड़े फुंसी है जेनिटल ऑर्गन्स के आसपास, तो भी हमें उस समय पर उन कॉन्टैक्ट्स को बनाने से बचना है, क्योंकि उससे भी ट्रांसमिशन के चांसेस रहते हैं। बाकी अगर आपके कोई और सवाल है तो आप हमारी प्लेलिस्ट को चेक करिए जो नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और अगर यहाँ आके आपको अच्छा लगा है तो लाइक बटन जरूर दबाएं और अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें। और बहुत ज़रूरी अगर बात करना तो आप मुझे कॉल मी फोर पे कॉल कर सकते हैं, I will definitely attend your call. तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then keep smiling, see you in next video.